फ्रेंड्स, स्वागत है चैनल पर। आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं BSSC HISTORY SPECIAL CLASS। ये हिस्ट्री से ले आए हैं कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि बीएसएससी में पूछे गए हैं और पूछे जाने की संभावना है। तो चलिए प्रश्नों को हम लोग देखते हैं। प्रश्न पूछा गया है कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट कब लागू किया गया था। तो देखिए, वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट जो है अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिटन के द्वारा लागू किया गया था। लॉर्ड लिटन के द्वारा लागू किया गया था। किनके द्वारा? तो लॉर्ड लिटन के द्वारा। भारतीय प्रेसों पर प्रतिबंध लगाने के लिए अठारह सौ अठहत्तर में लॉर्ड लिटन ने वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट लागू किया था। और आपको पता होना चाहिए कि वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अमृत बाजार पत्रिका ने रातों रात अपनी भाषा को परिवर्तित कर दिया था। तो यहाँ से भी एक प्रश्न पूछता है कि किस पत्रिका ने रातों रात वर्नाक्यूलर प्रेस एक्ट से बचने के लिए अपनी भाषा को परिवर्तित कर दिया था? तो अमृत बाजार पत्रिका ने अपनी भाषा को परिवर्तित कर दिया था। और आपको पता होगा कि अमृत बाजार पत्रिका के जो संपादक थे, जो संस्थापक थे, वो थे शिशिर घोष और मोतीलाल घोष। ठीक है, शिशिर घोष और मोतीलाल घोष। ठीक है, याद रखिएगा। और पूछा जाए कि वर्नाक्यूलर क्यूलर प्रेस एक्ट को कब समाप्त कर दिया गया, कब हटा दिया गया, तो अठारह सौ बिरासी में लॉर्ड रिपन के काल में हटा दिया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो इतने प्रश्नों को आप लोग याद रखें। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न है, प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख किससे संबंधित है? तो प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख जो है वो समुद्रगुप्त से संबंधित है। और प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख जो है इसमें जो लिपि है, मतलब किस भाषा में लिखा गया है, तो संस्कृत भाषा में लिखा गया है। और किनके द्वारा प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख की रचना किया गया था, ये प्रश्न पूछा जाए तो हरिसेन के द्वारा प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख की रचना किया गया था। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, प्रयाग प्रशस्ति अभिलेख का जो रचना हरिसेन के द्वारा किया गया था और किसके बारे में जानकारी देता है, तो समुद्रगुप्त के बारे में जानकारी देता है। देखिए फ्रेंड्स, समुद्रगुप्त के बारे में दो तीन प्रश्न जान जाइए। जैसे पूछा जाए कि भारत का नेपोलियन किसे कहा जाता है, तो समुद्रगुप्त को कहा जाता है। और समुद्रगुप्त किस वंश से संबंधित है, तो ये गुप्त वंश से संबंधित है। और इसके संस्थापक कौन थे, तो श्री गुप्त जो थे गुप्त वंश के संस्थापक थे। तो इतने प्रश्न आप लोग याद रखिएगा, एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि बीरबल का वास्तविक नाम क्या था। तो आपको पता होगा कि बीरबल का वास्तविक नाम महेश दास था। बीरबल अकबर के दरबार में रहते थे और अकबर के द्वारा जो दीन ए इलाही धर्म कब चलाया गया था, तो पंद्रह सौ बिरासी में, तो उसको स्वीकार करने वाले ये प्रथम और अंतिम हिंदू बीरबल ही थे। यहाँ से भी प्रश्न पूछा जाता है कि अकबर ने दीन ए इलाही धर्म कब स्वीकार शुरू किया था, तो पंद्रह सौ बिरासी में। और दीन ए इलाही धर्म किसने शुरू किया था, तो अकबर ने। और इसको स्वीकार करने वाले प्रथम और अंतिम हिंदू कौन थे, तो बीरबल थे। याद रखिएगा। चलिए फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए प्रश्न पूछा गया है कि मोहनजोदड़ो हड़प्पाई स्थल किस नदी के किनारे स्थित है? तो मोहनजोदड़ो हड़प्पाई स्थल सिंधु नदी किनारे स्थित है। देखिए फ्रेंड्स, सिंधु नदी किनारे कुछ हड़प्पाई स्थल स्थित है जो कि पाकिस्तान में है, ठीक है, उनको याद रखिएगा क्योंकि ये सारे एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। पहला याद रखिएगा मोहनजोदड़ो तो ये पाकिस्तान के लरकाना जिला में स्थित है और सिंधु नदी किनारे। उसी तरह चन्हुदड़ो याद रखिएगा, ये भी पाकिस्तान में स्थित है चन्हुदड़ो, और ये पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है। किस प्रांत में स्थित है फ्रेंड्स? तो पाकिस्तान के सिंध प्रांत में स्थित है और सिंधु नदी के किनारे ये स्थित है, ठीक है। अगला याद रखिएगा, एक और सिंधु नदी किनारे स्थित है कोट दीजी, ठीक है। कोट दीजी भी ये भी पाकिस्तान में है और पाकिस्तान के काठियावाड़ जिला में स्थित है। और ये जो है किस नदी किनारे है? तो सिंधु नदी के किनारे है और ये भी पाकिस्तान में। तो याद रखिएगा सिंधु नदी किनारे तीन स्थल मोहनजोदड़ो, चन्हुदड़ो और कोटदीजी, ये तीनों पाकिस्तान में है और सिंधु नदी के किनारे स्थित है। मोहनजोदड़ो के बारे में आप लोग जानते हैं कि इसे मृतकों का टीला कहा जाता है। मोहनजोदड़ो से बड़ी बड़ी अन्नागार, बड़ी स्नानागार मिला है, ठीक है। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि इंडिका पुस्तक किनके द्वारा लिखा गया था? तो इंडिका पुस्तक जो है मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया था। मेगास्थनीज कौन थे? तो सेल्यूकस निकेटर के राजदूत थे। और मेगास्थनीज किनके दरबार में आए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आए थे। पूछा जाए कि सेल्यूकस निकेटर और चंद्रगुप्त मौर्य के बीच संघर्ष कब हुआ था? तो 305 ईसा पूर्व में हुआ था। इसमें किसकी विजय हुई थी? चंद्रगुप्त मौर्य की विजय हुई थी। इस कारण सेल्यूकस निकेटर के द्वारा अपनी पुत्री, सेल्यूकस निकेटर की पुत्री का क्या नाम था? तो कार्नेलिया था, कार्नेलिया। और इसकी शादी किससे करा दिया जाता है? चंद्रगुप्त मौर्य से करा दिया जाता है। और बदले में मकरान, काबुल, कंधार और हैरात जैसे क्षेत्र को चंद्रगुप्त मौर्य को दे देता है सेल्यूकस निकेटर, ठीक है फ्रेंड्स। ये सारे प्रश्न याद रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु कौन थे? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो चंद्रगुप्त मौर्य जो थे वो मौर्य वंश के संस्थापक थे और इनके गुरु कौन थे? तो कौटिल्य थे। कौटिल्य को चाणक्य और विष्णुगुप्त के भी नाम से जाना जाता है। ये इनके गुरु थे, याद रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि महाभारत का युद्ध कितने दिनों तक चला? तो महाभारत का युद्ध जो है 18 दिनों तक चला। पूछा जाए कि महाभारत का रचना किस सदी में हुआ था? तो चौथी सदी में हुआ था। किनके द्वारा हुआ था? तो वेद व्यास के द्वारा हुआ था। पूछा जाए कि महाभारत का फारसी अनुवाद किसने कराया था? तो अकबर ने कराया था। इसका फारसी अनुवाद किसने किया था? तो बदायूं, अब्दुल कादिर और नकीब खां के द्वारा इसका फारसी अनुवाद किया गया था। महाभारत का फारसी अनुवाद किस भाषा में किया गया था? तो याद रखिएगा रज्मनामा के नाम से किया गया था। किसके नाम से? रज्मनामा के नाम से किया गया था। तो ये सारे प्रश्न महाभारत से याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि प्रथम बौद्ध संगति कहाँ आयोजित हुआ था? तो प्रथम बौद्ध संगति जो है राजगृह में आयोजित हुआ था। पूछा जाए कब आयोजित किया गया था प्रथम, तो चौ चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में, चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कहाँ आयोजित किया गया था? तो राजगृह में। और किनके शासनकाल में? तो अजात शत्रु के शासनकाल में प्रथम बौद्ध संगति आयोजित किया गया था। ये बिंबिसार मतलब कि ये हर्यक वंश से संबंधित है। ठीक है, और अगला याद रखिएगा तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में जो है दूसरा बौद्ध संगीति का आयोजन जो किया गया था वो किया गया था वैशाली में। ठीक है, कालाशोक के समय, किसके समय फ्रेंड्स? कालाशोक के समय किया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, और तीसरा बौद्ध संगति आयोजित जो किया गया था दो सौ इक्यावन में किया गया था, और ये किया गया था दो सौ इक्यावन में किया गया था, और ये किया गया था अशोक के समय, और कहाँ पर? तो पाटलिपुत्र में। ठीक है फ्रेंड्स, और पहला सॉरी चौथा जो बौद्ध संगति आयोजित किया गया था वो किया गया था कनिष्क के समय, कुषाण वंश के कनिष्क के समय आयोजित किया गया था प्रथम सदी में। ठीक है फ्रेंड्स, और ये कश्मीर के कुंडलवन में आयोजित किया गया था। तो यहाँ से प्रश्न बहुत सारे बनते हैं, चारों बौद्ध संगति से प्रश्न आता है। प्रथम जो हुआ था वो राजगिरी में, दूसरा जो हुआ था याद रखिएगा वैशाली में, तीसरा पाटलिपुत्र में, और चौथा कश्मीर के कुंडलवन में हुआ था, याद रखिएगा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए बहुत ही अच्छा प्रश्न है, इब्न बतूता किस देश का यात्री था? तो इब्न बतूता जो था मोरक्को का यात्री था। इब्न बतूता के द्वारा याद रखिएगा इब्न बतूता मोहम्मद बिन तुगलक के समय भारत आया था, और इसके द्वारा कौन सा पुस्तक लिखा गया था? तो किताब उल रेहला इनके द्वारा ही लिखा गया था। किताब उल रेहला इनके द्वारा लिखा गया था। याद रखिएगा मोहम्मद बिन तुगलक के समय इब्न बतूता मोरक्को का यात्री भारत आया था और इनके द्वारा एक पुस्तक लिखा गया था किताब उल रेहला। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं।
देखिए प्रश्न पूछा गया है कि होयसलेश्वर मंदिर किस राज्य में है? तो होयसलेश्वर मंदिर जो है कर्नाटक के बेलूर जिला में स्थित है और इसका निर्माण पूछा जाता है कि किसने करवाया था, तो विष्णुवर्धन के द्वारा इसका निर्माण किया गया था होयसलेश्वर मंदिर का। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाने का श्रेय किनको दिया जाता है? तो रामानंद को भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत से उत्तर भारत लाने का श्रेय दिया जाता है। रामानंद कौन थे? तो ये कबीर के गुरु थे। कबीर के गुरु का नाम क्या था, था फ्रेंड्स? याद रखिएगा रामानंद था। और कबीर का उपदेश किसमें संग्रहित है? तो बीजक में संग्रहित है, ये याद रखिएगा। चलिए हम लोग नेक्स्ट देखते हैं। देखिए प्रश्न पूछा गया है कि बंगाल के प्रथम गवर्नर कौन था? तो आपको पता होना चाहिए कि बंगाल के प्रथम गवर्नर जो थे रॉबर्ट क्लाइव थे और प्रथम बंगाल के प्रथम गवर्नर जनरल वारेन हेस्टिंग्स थे। और भारत के प्रथम वाइस भारत के प्रथम पूछा जाए गवर्नर जनरल कौन थे तो लॉर्ड विलियम बैटिंग थे। और भारत के प्रथम वायसराय पूछा जाए तो लॉर्ड कैनिंग थे। और स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल पूछा जाए तो लॉर्ड माउंटबेटन थे, याद रखिएगा। और भारत के अंतिम और प्रथम और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल पूछा जाए तो सी राजगोपालचारी याद रखिएगा, सी राजगोपालचारी याद रखिएगा, ठीक है।